नमस्कार दोस्तों दोस्तों HSSC एडवांस फिजिक्स में आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा भाई वो ट्वेल्थ क्लास का भाई Optics रहेगा। और Optics में हम क्या डिस्कस करेंगे, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के बारे में पढ़ेंगे भाई, जहां से आपके HSSC के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाई। तो भाई दोस्तों जैसे हमारी इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स चल रही थी भाई, दस क्लास कंप्लीट हो चुकी है भाई। अब आपका भाई इलेवेंथ से अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उन्हीं क्लास से आ जाएगा भाई। अब ट्वेल्थ में चलते हैं तो भाई अब हरियाणा पुलिस के एग्जाम को देखते हुए भाई जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको पढ़ेंगे भाई। देखिए भाई जैसे Optics है तो Optics से हर बार क्वेश्चन आता है, चाहे वो डिफ्रैक्शन से क्वेश्चन आए या फिर यंग्स के प्रयोग यानी कि यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट से आए। तो इसलिए इन टॉपिक को भाई हम पहले डिस्कस करेंगे और फिर बचे हुए टॉपिक हैं उनको बाद में डिस्कस करेंगे, जो कि एसआई का एग्जाम भी होगा, ग्राम सचिव का एग्जाम भी होगा। तो हरियाणा पुलिस वालों के लिए भाई ये इंपॉर्टेंट टॉपिक को पहले डिस्कस कर रहे हैं भाई, ठीक है भाई। तो ये क्लास देखने के बाद अगर यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का कोई क्वेश्चन आता है तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अगर आप सभी फॉर्मूले को अच्छे से लिखेंगे और अच्छे से उनको समझेंगे तो क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बहुत कम है भाई। चलो भाई शुरुआत करें भी आज की क्लास की, शुरुआत करते हैं भाई। इससे पहले भी जो क्लासेज हैं उनके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वीडियो के लिंक मिल जाएंगे और जो भी दोस्त नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें भाई, इसी से आपको भाई नेक्स्ट क्लास की इंफॉर्मेशन मिलेगी और आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं भाई। हमारा टारगेट है भाई चौबीस क्लास के अंदर कंप्लीट करें, वो टारगेट कंप्लीट होगा भाई, ठीक है भाई। लेकिन एसआई के एग्जाम वालों के लिए कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब हरियाणा पुलिस के लिए इलेवेंथ कंप्लीट है और ट्वेल्थ के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे भाई। चलो भाई शुरुआत करते हैं भाई। सबसे पहले शुरुआत करें, देखिए भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप एक पॉइंट देखेंगे और फिर छोड़ के चले जाएंगे कोई भी फायदा नहीं है, चाहे अभी छोड़ के चले जाओ तो अच्छा रहेगा। अगर वीडियो को बीच में छोड़ के जाते हैं भाई कुछ भी समझ में नहीं आएगा भाई आपको, ठीक है भाई। सबसे पहली बात कर लेते हैं भाई। देखिए सीधे सीधे तौर पे आपको समझाते हैं। मान लिया कि भाई फिजिक्स में होती है भाई एक वेव भाई, मान लिया कि एक वेव है भाई, ठीक है भाई। अब क्या है, अब एक सेकेंड वेव है भाई। अब अगर ये दोनों वेव अगर से एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज कर जाती है, यानी कि एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज यानी कि ऐड हो जाती है, तो क्या होगा भाई? तो ये होगा कि भाई इसका एम्पलीट्यूड मान लिया कि क्या था, ए था, इसका एम्पलीट्यूड क्या है, ए है भाई। तो दोनों का क्या हो जाएगा, एक बड़ी वेव बन जाएगी भाई, यानी कि एक बड़ी वेव बन जाएगी। अगर एक वेव दूसरी वेव के ऊपर सुपर इंपोज होती है और उसका एम्पलीट्यूड बढ़ जाता है तो ये कब होता है, जब दोनों वेव किसके अंदर होती हैं, फेज के अंदर होती हैं। जैसे ये भी पॉजिटिव में जा रही है, ये भी पॉजिटिव में जा रही है, तो दोनों के एम्पलीट्यूड ऐड हो जाते हैं और इसी चीज को बोलते हैं, एक होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भाई। क्या बोलते हैं भाई, कंस्ट्रक्टिव भाई।
कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हम इसका नाम देंगे भाई, इंटरफेरेंस भाई, जिसके अंदर भाई कोई भी दो वेव एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज करें और रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए, तो वो क्या हो जाएगा, कंस्ट्रक्टिव। यानी कि क्या हो भाई, वेव क्या हो भाई, सेम फेज के अंदर हो भाई, वेव क्या होनी चाहिए, सेम फेज के अंदर हो जाए भाई, ठीक है भाई। और इसके करस्पॉन्डिंग अगर कोई भी लाइट है तो उसके पॉइंट कौन से मानते हैं हम, ब्राइट पॉइंट बनेंगे भाई। ये एक ओवरव्यू दे रहे हैं भाई पहले आपको, ठीक है भाई। ये भी हो सकता है, दूसरी कंडीशन ये भी हो सकती है, अगर एक वेव आती है, जो पहली वेव है वो क्या है भाई, वो पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही है और दूसरी वेव क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन में जा रही है। हम इसका नाम ले लेते हैं भाई, यानी कि वेव को दर्शाने के लिए y is equal to A sine omega t ले लेते हैं भाई, y is equal to A sine omega t ले लेते हैं भाई। और इसमें क्या हो जाएगा, y is equal to minus के a sine omega t आ जाएगा। ये क्या वेव है, ये माइनस की वेव आ जाएगी भाई। तो जब इन दोनों को ऐड करते हैं, सुपर इंपोज करवाते हैं, तो एक तो है प्लस की भी और एक है माइनस की, और रिजल्टेंट में क्या होगा कि कोई भी वेव नहीं बनेगी, सारे के सारे पॉइंट क्या रह जाएंगे, एक्स एक्सिस के ऊपर रह जाएंगे। इसका मतलब एम्पलीट्यूड हुआ भाई, नहीं हुआ भाई। तो इस तरीके के इंटरफेरेंस यानी कि सुपर इंपोजिशन को हम क्या बोलेंगे, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलेंगे भाई। अब हिंदी वाले भाई समझ जाएं भाई, वो अगर उन्होंने हिंदी में अच्छे से साइंस पढ़ी है तो भाई वो अपने आप समझ सकते हैं। सुपर इंपोजिशन, दो वेव के सुपर इंपोजिशन जब वो फेज में हो तो कंस्ट्रक्टिव बनता है, और दो वेव जो अपोजिट फेज में हो उनके लिए क्या होता है, एम्पलीट्यूड क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है भाई, कई बार कम भी हो जाता है, तो वो क्या हो जाएगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भाई। ये क्लियर हुआ भाई। इससे आगे की तरफ बढ़े भाई, अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे भाई, और उसके रिलेटेड फार्मूले दस फार्मूले कराएंगे भाई, और दस दसों फार्मूले अगर आप लिख लेते हैं तो भाई एग्जाम में क्वेश्चन ठीक हो जाएगा भाई। चलो भाई इसको नोट करो भाई। देखिए एक वेव को दर्शाते किस प्रकार हैं भाई, थोड़ा सा मैथमेटिक्स के अंदर चलते हैं भाई, और एक वेव को दर्शाते किस प्रकार हैं। तो कोई भी वेव होती है, जैसे कि ट्रांसवर्स वेव होती है या लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है, उनको दर्शाने के लिए एक वर्ड यूज करते हैं वाई। वाई क्या होता है, displacement. Y is equal to A sine omega t भाई। मान लेते हैं ये एक वेव है, वेव आई भाई इस तरीके से, और इसको किस चीज से हमने दर्शाया, साइन से, क्योंकि ये जो ग्राफ है किसका है भाई, साइन का है। मान लेते हैं ये पहली वेव है और ये दूसरी वेव आई भाई, y is equal to दूसरी वेव को हम क्या नाम दे रहे हैं, जैसे कि b sine omega t plus के फाई भाई। फाई क्या है, फेज डिफरेंस है भाई, पहले वाली वेव के साथ फेज डिफरेंस कितना है भाई, तो वो क्या हो जाएगा, ओमेगा टी प्लस के फाई भाई। अब सुपर इंपोजिशन में क्या होता है, दोनों को जोड़ दो भाई, y is equal to y one plus y two यानी कि a sine omega t, पूरा डेरिवेशन नहीं कराएंगे भाई, बस आपको बता देते हैं भाई साइन ओमेगा टी प्लस के फाई भाई, ठीक है। अगर इसको कंप्लीट सोल्व करते हैं तो इसका जो कंप्लीट आता है तो y is equal to R sine omega t plus के क्या आता है, थीटा आता है। यानी कि अगर एक वेव दूसरी वेव के ऊपर सुपर इंपोज करती है तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या आएगा, रिजल्टेंट फेज क्या आएगा, तो वो लिख लीजिए भाई। जो आर है, आर रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या होगा, A square plus B square plus के two A B cos of theta भाई, कोस ऑफ फाई आ जाएगा। यानी कि आपको दो वेव दी जाती है भाई, दोनों वेव के बीच में मान लिया कि एंगल कितना है भाई, एंगल कितना है 90 डिग्री का है भाई, एक वेव है और एक दूसरी वेव है, दोनों के बीच में एंगल कितना है भाई 90 डिग्री का है, तो फाई क्या हो जाएगा, फाई तो 90 हो जाएगा, इसकी वजह से ये तो कट हो जाएगा, सब जीरो हो जाएगा। और रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड क्या आ जाएगा भाई, तो ए स्क्वायर प्लस के क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर आ जाएगा भाई, बी स्क्वायर आ जाएगा। मान लिया कि दोनों वेव क्या है भाई फेज में है, अगर एक ही फेज के अंदर होती हैं तो फेज डिफरेंस कितना आता है भाई, जीरो डिग्री आता है। अगर इसके अंदर कोस जीरो पुट करते हैं तो कितना आ जाएगा भाई, वन आता है भाई। और ये जो रिजल्टेंट है वो कितना हो जाएगा, under root A square plus के बी स्क्वायर प्लस के टू ए बी आ जाता है। और इस पूरे फार्मूले को सोल्व करते हैं तो R is equal to A plus B. कहने का मतलब क्या है, y is equal to A sine omega t, दूसरा क्या है y is equal to A sine omega t, दोनों वेव सेम एम्पलीट्यूड की सेम फेज के अंदर है, तो भाई क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट क्या आ जाएगा, उनके एम्पलीट्यूड क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे भाई, ठीक है। और उसी प्रकार अगर इनके बीच में out of phase, out of phase मतलब 180 डिग्री का एंगल बने तो फाई की वैल्यू अगर 180 डिग्री रहती है तो कितना आ जाएगा भाई, 180 डिग्री में माइनस आ जाता है और आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए माइनस का बी आ जाएगी, R is equal to A minus B. अगर दोनों वेव सेम फेज में है तो एम्पलीट्यूड क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, और अगर अपोजिट फेज में है तो क्या हो जाएंगे, एम्पलीट्यूड माइनस हो जाएंगे भाई, क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। इसके बाद एक वर्ड लिखो भाई, इंटेंसिटी कराएंगे भाई, यंग्स एक्सपेरिमेंट कराएंगे अभी। इंटेंसिटी क्या होती है, एम्पलीट्यूड के स्क्वायर पे डिपेंड करती है भाई हमेशा। मान लिया कि फर्स्ट वेव है, इसकी इंटेंसिटी क्या होगी भाई, इसके एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होती है, क्या होती है, I is equal to A square. Second wave की इंटेंसिटी क्या होगी भाई, इसके एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करेगी, कितना आ जाएगा, बी स्क्वायर भाई। लेकिन जब दोनों वेव सुपर इंपोज हो जाएंगी तब उनकी इंटेंसिटी क्या होगी, तो I is equal to क्या हो जाएगा, अगर फेज के अंदर है तो ए प्लस बी का स्क्वायर आ जाएगा, अगर आउट ऑफ फेज है, अगर ये जीरो डिग्री है और 180 डिग्री है तो कितना आ जाएगा, वन माइनस के बी आ जाएगा, वन माइनस का बी आ जाएगा। अब एक जल्दी से एक क्वेश्चन लिखो भाई और उस क्वेश्चन से समझने का प्रयास करते हैं कि भाई किस तरीके से आपका क्वेश्चन होगा भाई, ठीक है भाई।
मान लिया कि भाई आपको दे रखा है, एक क्वेश्चन लिख लीजिए भाई। देखिए भाई न्यूमेरिकल आते हैं, अब न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे तो भाई नंबर पक्का हो जाएगा, अगर न्यूमेरिकल सोल्व नहीं करते हैं तो भाई नहीं होगा भाई। देखिए भाई इंटेंसिटी दे रखा है, टू कोहेरेंट सोर्स है भाई, आपके इंटेंसिटी का रेशियो दे रखा है भाई, क्या दे रखा है, इंटेंसिटी, दो वेव है भाई, I one I to है, उनका इंटेंसिटी का रेशियो दे रखा है इक्यासी रेशियो एक भाई, ठीक है भाई। अब ये दोनों वेव क्या हो जाती है, सुपर इंपोज हो जाती है। तो बताइए कि भाई मैक्सिमम इंटेंसिटी पेपर में पूछा जा सकता है, मैक्सिमम इंटेंसिटी और मिनिमम इंटेंसिटी के बीच का रेशियो क्या होगा भाई। तो मैक्सिमम इंटेंसिटी के लिए क्या होता है, एम्पलीट्यूड ऐड हो जाते हैं, यानी कि क्या पूछ रहा है भाई ये, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर भाई, ये हमें निकालना है भाई, ठीक है भाई। और ये हमें दे रखा है भाई। तो पहली वेव का एम्पलीट्यूड बताओ भाई क्या है भाई, ए और ए का स्क्वायर इंटेंसिटी होता है, दूसरी वेव का बी स्क्वायर होता है। इन दोनों से हमें ए बाई बी की वैल्यू निकालनी है भाई। तो यहाँ पे इनको सोल्व करने के लिए स्क्वायर रूट लेंगे, यानी कि ये क्या आ जाएगा नाइन रेशियो वन, यानी कि ए की वैल्यू क्या आ जाएगी नाइन बी आ जाएगी। यहाँ पे ए की वैल्यू नाइन बी पुट करो भाई, नाइन बी प्लस बी कितना हो जाएगा टेन बी, और ये कितना आ जाएगा एट बी आ जाएगा। यहां से सौ आ जाएगा और यहां से चौसठ आ जाएगा, यहां से पच्चीस आ जाएगा, यहां पे कितना आ जाएगा सोलह आ जाएगा। तो पच्चीस रेशियो सोलह आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया भाई। अगर वेव फेज के अंदर है तो भाई क्या हो जाएगा, एम्पलीट्यूड ऐड हो जाएंगे, अगर वेव आउट ऑफ फेज है तो एम्पलीट्यूड घट जाएंगे। और मैक्सिमम इंटेंसिटी और मिनिमम इंटेंसिटी का अगर पूछे तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर हमें निकालना है। इंटेंसिटी हमें दे रखी है और यहां से निकालते हैं तो नौ रेशियो एक आता है। इस प्रकार भाई क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है, इस तरीके से आप सोल्व करेंगे। अब कहेंगे कि सर यंग्स डबल स्लिट से आया है तो वो भी देख लेते हैं भाई यंग्स डबल स्लिट से किस प्रकार क्वेश्चन आते हैं, पहले इसको नोट करें भाई। देखिए भाई एक ऐसा टॉपिक है भाई जो आपको बहुत कम पढ़ाया जाता है और यहाँ से तो भाई बिल्कुल भी नहीं पढ़ाया जाता, ठीक है। अगर आप ये सोचें कि भाई अब दो दिन के अंदर भाई पूरी फिजिक्स पढ़ लें तो ये तो पॉसिबल होगा नहीं भाई, इतने दिन से कर क्या रहे थे, वो भी एक क्वेश्चन है भाई, ठीक है भाई। इसके बाद भाई देखते हैं, देखिए दो चीजें हुई भाई, एक हो गया कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भाई, क्या हो जाएगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अगर आपके पास एनसीईआरटी की बुक है या फिर प्रदीप की बुक है तो वहां से इस टॉपिक को जरूर पढ़ें भाई।
यहां से भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, अगर आप वहां से पढ़ सकते हैं। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए, पहले तो एक फार्मूला लिख लो भाई। हमेशा जो फेज डिफरेंस होता है, क्या होता है, फेज डिफरेंस का फार्मूला क्या होता है, ये होता है भाई two pi by lambda into में क्या होता है, पाथ डिफरेंस। पेपर के अंदर कई बार डायरेक्ट पूछा जाता है कि भाई फेज डिफरेंस का फार्मूला क्या है, तो क्या होगा भाई two pi by lambda into में पाथ डिफरेंस यानी कि वेवलेंथ भाई, ठीक है भाई। अब भाई हमने आपको अभी अभी बताया है कि भाई जो हमारी इंटेंसिटी है, जो हमारी जो इंटेंसिटी है वो क्या आई है भाई, जैसे कि आर का फार्मूला मैंने लिखा था, are is equal to क्या हो जाएगा, A square plus B square plus के टू ए बी, और ये कितना आ जाएगा cos of theta, cos of phi भाई। अगर फाई जीरो हो जाए या फाई टू पाई हो जाए या फोर पाई हो जाए या फिर सिक्स पाई हो जाए, यानी कि हम ये कह सकते हैं फाई क्या हो जाए, टू एन पाई हो जाए भाई, टू एन पाई, और एन की वैल्यू क्या हो जाए जीरो वन टू थ्री, इस तरीके से। अगर ये कंडीशन रहती है इस फाई के ऊपर, कोस जीरो की वैल्यू एक होती है, कोस टू पाई की वैल्यू भी एक होती है, कोस फोर पाई की वैल्यू भी एक होती है, कोस सिक्स पाई की वैल्यू की भी एक होती है। अगर ये कंडीशन काम करती है तो क्या होगा कि वेव क्या हो जाएंगी, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में भाग लेंगी भाई, ठीक है, यानी कि एम्पलीट्यूड ज्यादा बनेगा भाई। कंडीशन क्या है, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फेज डिफरेंस क्या होना चाहिए भाई, पहला भाई कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए जो फेज डिफरेंस है वो कितना होगा भाई, वो कितना होगा भाई, टू एन पाई होगा भाई। लिखो भाई इसको पहले, फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है भाई। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए पूछा जाए फेज डिफरेंस कितना होता है, टू एन पाई होता है। अब बताओ भाई पाथ डिफरेंस कितना होगा भाई, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस कितना होगा भाई, पाथ डिफरेंस आपको निकालना है तो फेज डिफरेंस क्या होना चाहिए, टू एन पाई। तो ये फॉर्मूला लगाओ भाई, फाई की वैल्यू क्या होती है, two pi by lambda into में क्या होता है, पाथ डिफरेंस होता है। फाई की वैल्यू क्या होती है भाई, टू एन पाई होती है भाई, टू एन पाई होती है। पाई से पाई कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो बताइए कि भाई पाथ डिफरेंस निकालना हमें, तो ये लैम्डा इस साइड आ जाएगा, तो पाथ डिफरेंस की वैल्यू क्या आ जाएगी, एन लैम्डा आ जाएगी। क्या आ जाएगी, एन लैम्डा। कंक्लूजन निकल चुका है भाई, फेज डिफरेंस जो है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फेज डिफरेंस क्या होता है, टू एन पाई होता है। पाथ डिफरेंस कितना होता है, एन लैम्डा होता है। और यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में अगर हम पाथ डिफरेंस को एन लैम्डा के इक्वल पुट कर देते हैं तो क्या आ जाता है, हमारी ब्राइट पॉइंट बढ़ेंगे भाई। और अगर कंडीशन आ जाए कि भाई डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की, तो उसके लिए क्या बनते हैं भाई, डार्क पॉइंट बनते हैं। कई बार कहते नहीं कि पहला मैक्सिमा, दूसरा मैक्सिमा, तीसरा मैक्सिमा, इस तरीके से आपको करना है भाई। यहां पे आ जाओ भाई डिस्ट्रक्टिव के लिए।
डिस्ट्रक्टिव के लिए क्या होना चाहिए भाई बताइए भाई, डिस्ट्रक्टिव के लिए ये फाई क्या होना चाहिए, यानी कि ये फाई किसी न किसी तरीके से जीरो हो जाना चाहिए भाई। तो किस तरीके से होगा भाई, तो पाई बाई टू के ऊपर जीरो होगा भाई, थ्री पाई बाई टू के ऊपर जीरो होगा, फाइव पाई बाई टू के ऊपर जीरो होगा, इन सब के ऊपर जीरो होगा। यानी कि ये कह सकते हैं कि फाई की वैल्यू क्या होनी चाहिए, टू एन माइनस के वन इंटू में क्या होनी चाहिए, पाई बाई टू भाई, two n minus one pi by two होनी चाहिए। तो क्या होता है भाई, फेज डिफरेंस क्या होगा भाई, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फेज डिफरेंस क्या होगा भाई, तो टू एन माइनस के वन इंटू में क्या आ जाएगा, पाई बाई टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा, पाई बाई टू। इसके बाद पाथ डिफरेंस की ओर बात कर लो भाई, पाथ डिफरेंस क्या होगा भाई, पाथ डिफरेंस, पाथ डिफरेंस क्या होगा भाई बताइए भाई। इसकी वैल्यू किसके इक्वल पुट कर देते हैं, टू पाई बाई लैम्डा के इक्वल पुट कर देते हैं और ये पाथ डिफरेंस आ जाएगा भाई। तो पाई से क्या कट कर सकते हैं, पाई कट कर देंगे भाई। इसी प्रकार तो करेंगे टू एन माइनस के one lambda by two, two pi by lambda into path difference. तो पाथ डिफरेंस कितना आएगा भाई हमारा बताइए भाई, यहां से पाथ डिफरेंस, तो भाई टू से टू कैंसिल हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, इसको लिख लेते हैं एन माइनस के वन बाई टू और डिवाइड बाई में क्या आ जाएगा, क्या होगा भाई बताइए, दोबारा से सोल्व करते हैं भाई। देखिए टू एन माइनस के one pi by two, two pi by lambda into में क्या आ जाएगा, पाथ डिफरेंस। पाई से पाई कैंसिल हो जाए, पाथ डिफरेंस हमें निकालना है तो क्या आ जाएगा, टू एन माइनस के वन लैम्डा बाई क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। टू एन माइनस के वन क्या आ जाएगा, लैम्डा बाई फोर आ जाएगा भाई। तो ये इसकी क्या हो जाएगी, आपकी कंडीशन हो जाएगी भाई। पाथ डिफरेंस भाई इसमें सोल्व करके आता है भाई टू एन माइनस के वन, टू एन माइनस के वन और फिर क्या हो जाता है, लैम्डा बाई टू होगा भाई। क्या क्या होगा भाई, लैम्डा बाई आपका क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, क्या नाम है, ठीक है भाई। इसके बाद भाई देखिए भाई ये यहां पे कुछ गलती हुई है। देखिए अगर यहां पे कहें कि pi by two, pi by two नहीं होगा भाई, पाई बाई टू होगा तो ये जीरो हो जाएगा भाई। हमें क्या चाहिए, ये पाई चाहिए भाई। तो यहां पे थोड़ी सी गलती हुई है, तभी हम सोच रहे हैं कि भाई ये हो क्यों नहीं रहा भाई, ठीक है। ये क्या आ जाएगा भाई, देखिए फेज डिफरेंस है, थोड़ी सी करेक्शन करें भाई, भूल हो जाती है। फेज डिफरेंस, फेज डिफरेंस किसके इक्वल हो जाता है भाई, तो ये हो जाएगा भाई टू एन माइनस के वन और क्या हो जाएगा पाई, यानी कि एन की वैल्यू वन होगी तो क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा, एन की वैल्यू टू होगी तो थ्री पाई हो जाएगा, और कोस पाई की वैल्यू माइनस एक, कोस थ्री पाई की वैल्यू माइनस एक, तो ये क्या हो जाएगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए फेज डिफरेंस क्या होता है, टू एन माइनस के वन क्या होता है, पाई होता है। उसी प्रकार अगर यहां पे अगर पुट करते हैं, इसको कट कर दो भाई, सब गलत हो गया भाई यहां से, टू एन माइनस के वन क्या आ जाएगा, पाई इज इक्वल टू क्या हो जाता है, two pi by lambda into में क्या आता है, पाथ डिफरेंस आता है। पाई से पाई कैंसिल हो जाता है, ये डिवाइड बाई टू आ जाता है, यानी कि टू एन माइनस के वन लैम्डा बाई टू, यानी कि अब सोल्व हुआ है भाई, ठीक है भाई। तो यहाँ पे अगर पाथ डिफरेंस पूछा जाए तो क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा भाई, टू एन माइनस के वन लैम्डा बाई टू भाई, ये कंडीशन है भाई, ठीक है भाई। अब आगे सोल्व करेंगे तो क्या होगा, अगर हम कहें कि भाई ब्राइट पॉइंट बनाने हैं तो पाथ डिफरेंस कितना होना चाहिए, एन लैम्डा होना चाहिए। और अगर path difference two n minus के वन लैम्डा बाई टू है तो डार्क पॉइंट बनेंगे और एन लैम्डा है तो ब्राइट पॉइंट बनेंगे। ये चीज आप भाई नोट करें भाई, फिर हम आगे की तरफ बढ़ते हैं भाई। चार कंडीशन है, फॉर्मूले लिख लो भाई, phase difference, path difference, phase difference, path difference भाई। नहीं क्लास के लास्ट में भी हम एक बार फिर से लिखवाएंगे भाई इनको, ठीक है भाई। अब चलते हैं भाई यंग्स के प्रयोग के ऊपर भाई। यंग्स ने क्या किया भाई, तो यंग्स के डबल स्लिट के ऊपर होता है, तो एक एक्सपेरिमेंट करना है भाई हमें वहां पे, तो उसके लिए हमें भाई कुछ सोल्व करना है भाई, ठीक है। अब देख लेते हैं भाई यंग्स का एक्सपेरिमेंट भाई पूरा किस तरीके से दिया गया है और उसको सोल्व करते हैं भाई। देखिए भाई इंटेंसिटी का हो चुका है, अब यंग्स के ऊपर है। तो यंग्स ने क्या किया भाई, दो स्लिट ली भाई, यानी कि छिद्र नहीं बोलते भाई, यानी कि दो पॉइंट से लिए भाई जिनके साथ में लाइट पास हो सकती है, वो लिए भाई, उनसे लाइट पास करवा दी भाई। तो एक्सपेरिमेंट देख लो भाई, यंग्स का एक्सपेरिमेंट तो पहले, यंग्स एक्सपेरिमेंट, और हिंदी में बोले तो यंग्स का प्रयोग भाई। इसने भाई सबसे पहले क्या किया, एक सोर्स ऑफ लाइट लिया भाई, एस क्या है, सोर्स ऑफ लाइट है। इससे वेव किस तरीके से जाती हैं, वेव फ्रंट के तरीके से जाती हैं। फिर इसने भाई यहाँ पे एक स्लिट ली भाई, डबल स्लिट, यानी कि एक स्लिट ये है भाई, इससे पास हो जाती है, और एक स्लिट ये है भाई। इन स्लिट के बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या है भाई, वो डी है। दो छिद्र के बीच की जो डिस्टेंस है वो क्या है, स्मॉल डी है भाई, स्मॉल क्या है, डी है। अब ये वेव इस तरीके से जाती है और इससे क्या हो जाती है, पास हो जाती है। यहां से तो ब्लॉक हो जाती है भाई, यहां से फिर से वेव जाती है भाई, यहां से फिर से वेव जाती है, इससे भी निकलती है वेव। अब इससे एक वेव जाएगी, एक इससे वेव जाएगी, दोनों क्या कर जाती है, सुपर इंपोज कर जाती है भाई, दूसरे एक दूसरे के ऊपर सुपर इंपोज कर जाती हैं। उसकी वजह से किसी जगह तो ब्राइट पॉइंट बनते हैं, किसी जगह क्या बनते हैं, डार्क पॉइंट बनते हैं। पेपर में पूछा जाता है कि पहला ब्राइट पॉइंट कहां पे बनेगा, दूसरा ब्राइट पॉइंट कहां पे बनेगा और तीसरा ब्राइट पॉइंट कहां पे बनेगा। अभी HSSC के पेपर में क्वेश्चन आए हैं, पांच सात दिन ही हुए हैं, तो भाई अभी बताते हैं वो किस प्रकार आए हैं भाई। ये हमारी स्क्रीन है भाई। तो चलो भाई वेव सुपर इंपोज हो जाती है तो कई जगह क्या हो जाता है कि यहां से वेव जाती है और यहां से वेव जाती है। तो मान लिया कि ये पी पॉइंट है भाई, ये क्या है, पी पॉइंट है, और इसका जो मिडल का जो ये पॉइंट है यानी कि ये क्या है, ये ओ पॉइंट है भाई, क्या नाम है, ठीक है, ये तो है सेंटर भाई। अब ये पी पॉइंट ब्राइट होगा या फिर डार्क होगा तो किस प्रकार पता चलेगा भाई।
एक ही तरीका है कि पाथ डिफरेंस क्या हो जाए, अगर पाथ डिफरेंस एन लैम्डा के इक्वल आ जाए, पाथ डिफरेंस अगर एन लैम्डा के इक्वल आ जाए तो ये ब्राइट पॉइंट होगा भाई। अगर path difference two n minus के वन लैम्डा बाई टू के बराबर आ जाए तो ये डार्क पॉइंट होगा। एक ही कंडीशन है, इसके अलावा कुछ नहीं है भाई। तो ध्यान देने वाली बात यह है, दो छिद्र के बीच की डिस्टेंस दी मिलेगी भाई पेपर में, स्मॉल डी से डिनोट करते हैं भाई। किससे डिनोट करते हैं? स्मॉल डी से। इन स्लिट और स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस दी मिलेगी भाई, क्या बोलते हैं इसको? Capital D. Distance between the slit and the screen के बीच में कैपिटल डी है भाई। यहां से इस पॉइंट की जो डिस्टेंस होती है ये कितनी होती है? ये एक्स होती है भाई, और ये एक्स हमें निकालनी होती है भाई, यानी कि ये एक्स हमें क्या है, निकालनी है भाई, ठीक है। तो भाई ये कैपिटल डी इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, स्लिट के बीच की डिस्टेंस डी है, और ये जो पी पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो क्या है, एक्स है भाई। अब न्यूमेरिकल के ऊपर आ जाओ भाई, इसका फार्मूला क्या बनेगा भाई, ठीक है भाई। इसका फार्मूला ये है कि अगर इसको सोल्व करते हैं तो यहां से एक पाथ डिफरेंस आता है, इसके आगे तो वेव दोनों इक्वल हैं तो ये एक पाथ डिफरेंस आता है। तो यंग्स एक्सपेरिमेंट में जो पाथ डिफरेंस जो निकल के आता है, यंग्स एक्सपेरिमेंट में जो पाथ डिफरेंस निकल के आता है, इस फॉर्मूले को सोल्व करते हैं किसी ना किसी तरीके से, कोई पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, कोई इस तरीके से इस डिस्टेंस को लेंगे, तो पाथ डिफरेंस यंग्स एक्सपेरिमेंट में क्या निकल के आता है, एक्स डी बाई डी भाई। एक्स क्या है, इस पॉइंट की पोजीशन है, इसके साथ में डी क्या है, दोनों स्लिट के बीच की डिस्टेंस है, और डी क्या है, स्क्रीन और इसके बीच की डिस्टेंस है। अगर ये path difference X D by D, अब यहां पे हम कह देते हैं कि ब्राइट पॉइंट भाई, क्या कहेंगे, ब्राइट पॉइंट्स। तो ब्राइट पॉइंट्स के लिए क्या होगा, एक्स डी बाई डी किसके इक्वल होगा, एन लैम्डा के इक्वल होगा। तो बताओ ये एक्स एन कितनी होगी भाई, ये एक्स एन कितनी हो जाएगी, N lambda D by D हो जाएगी। तो भाई ब्राइट पॉइंट बताओ भाई डिस्टेंस कितनी आएगी। अगर पहली फ्रिंज की पूछ रहे हैं, पहला पॉइंट जो बनेगा यहां पे ब्राइट पॉइंट, उसकी डिस्टेंस कितनी होगी, एन की वैल्यू वन पुट कर दो भाई। सेकंड पूछे तो एन की वैल्यू टू पुट कर दो भाई। थर्ड पूछे तो थ्री पुट कर दो, एन की वैल्यू वन टू थ्री पे लाई करेगी भाई। समझ में आ गया कि भाई ये पॉइंट ब्राइट होगा तो क्या होगा, कंडीशन क्या होनी चाहिए, एक्स एन क्या होना चाहिए, N lambda D by D, क्योंकि कौन सी चीज हमें पुट की है कि पाथ डिफरेंस अगर एन लैम्डा होता है तो ब्राइट पॉइंट बनेंगे, अगर path difference two n minus के वन लैम्डा बाई टू होता है तो डार्क पॉइंट बनेंगे। तो यहां से डार्क पॉइंट और देख लो भाई क्या होगा भाई, X D by D condition क्या होगी, टू एन माइनस के वन लैम्डा बाई टू होगी भाई। बताओ भाई एक्स एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू एन माइनस के one lambda by two D हो जाएगा, लैम्डा बाई टू डी हो जाएगा और लैम्डा डी हो जाएगा। तो ये डार्क पॉइंट की पोजीशन क्या रहेगी, टू एन माइनस के वन लैम्डा टू डी।
और साथ में क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। और ब्राइट पॉइंट की कंडीशन क्या रहेगी, ये रहेगी भाई। एक इसके बाद एक वर्ड यूज करते हैं भाई, फ्रिंज विड्थ। क्या यूज करते हैं, फ्रिंज विड्थ। पेपर में पूछा जाता है फ्रिंज विड्थ क्या होती है भाई, तो कोई भी दो मैक्सिमा, दो ब्राइट पॉइंट, मान लिया कि यहां ब्राइट पॉइंट बन गया भाई, यहां पे ब्राइट पॉइंट बन गया, तो दो ब्राइट पॉइंट के बीच की डिस्टेंस क्या कहलाएगी, फ्रिंज विड्थ कहलाएगी। बताओ भाई, अगर मान लिया हैं कि x की वैल्यू हमने पुट कर ली भाई टू भाई, तो कितना आ जाएगा भाई टू में, टू लैम्डा डी बाई क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। अगर मान लिया कि तीन यूज कर ली तो क्या आ जाएगा, three lambda D by D. इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, फ्रिंज विड्थ, जिसको किस चीज से दर्शाया जाता है, बीटा से भाई। दोनों को घटाओ भाई, तीन में से दो गया एक, यानी कि लैम्डा डी बाई डी। ये फॉर्मूला तो आपको याद रखना ही रखना है। बीटा फ्रिंज विड्थ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। अब एग्जाम में क्वेश्चन किस प्रकार पूछा जाएगा ये नोट करो भाई, एक बार आगे की तरफ बढ़े भाई। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि फ्रिंज विड्थ किसके ऊपर डिपेंड करती है भाई। चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे भाई आपको। फ्रिंज विड्थ भाई, फ्रिंज विड्थ क्या होती है भाई, beta is equal to lambda D by D. Paper में दिया जाता है कि इसकी वेवलेंथ को बढ़ा देते हैं तो फ्रिंज विड्थ क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। स्क्रीन की डिस्टेंस को बढ़ा देते हैं तो क्या हो जाएगा, फ्रिंज विड्थ बढ़ जाएगी। इसके साथ में ये जो डी है अगर इसको बढ़ा देते हैं फ्रिंज विड्थ क्या हो जाएगी, घट जाएगी भाई। तो ये आपको याद रखना है कि बीटा किस पे डिपेंड करता है, लैम्डा डी बाई डी के ऊपर डिपेंड करता है। ये फ्रिंज विड्थ है भाई। तो इसके साथ में अगर लैम्डा भी आपको दे दिया जाए, डी भी दे दिया जाए और स्मॉल डी भी दे दिया जाए तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं भाई। ये याद रख लेना भाई, एक मीटर में दे दिया जाए, एक सेंटीमीटर में दे दिया जाए, तो दोनों को मीटर के अंदर करना है भाई फॉर्मूला निकालने से पहले, ठीक है भाई। अब भाई या फिर आपके पास पूछ लिया जाए पेपर के अंदर दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा। पहला क्वेश्चन तो हमने बना दिया भाई, लैम्डा डी बाई डी है भाई, तो इस डी के तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल, लैम्डा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और डिस्टेंस के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल भाई। पेपर में यह पूछा जाता है कि भाई सेकंड ब्राइट फ्रिंज कहां पे बनेगी, तो बताइए भाई सेकंड ब्राइट फ्रिंज क्या होती है, एन लैम्डा डी बाई क्या होता है, डी होता है। तो सेकंड के लिए पोजीशन क्या होगी, two lambda D by D हो जाएगा भाई। लैम्डा दिया मिलेगा, डी दिया मिलेगा, ये दिया मिलेगा। इसके बाद साथ में ये भी पूछ सकता है कि बताइए भाई पांचवी कहां पे बनेगी, तो हम क्या कहेंगे, पांच लैम्डा डी बाई डी होगा। या फिर पेपर के अंदर ये भी पूछ सकता है कि पांचवी ब्राइट पॉइंट्स जो है और तीस दूसरा जो ब्राइट पॉइंट है उनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, तो पांच में से दो गया कितना आ जाएगा, तीन लैम्डा डी बाई डी है। किसी भी तरीके से, यानी किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लैम्डा डी बाई डी। ये सब फॉर्मूले अपनी कॉपी के अंदर लिख लो भाई, यही फॉर्मूले याद रखो, पेपर के अंदर किसी ना किसी तरीके से क्वेश्चन हो जाएगा भाई, ठीक है भाई।
N lambda D by D हो जाएगा, फाइव लैम्डा, एन की वैल्यू पुट करते जाओ, अपने जो भी पूछी जाए उसके कोरस्पॉन्डिंग एन की वैल्यू पुट करो भाई। डार्क पॉइंट में पूछे भाई, पहला डार्क पॉइंट कहाँ पे बनेगा भाई, एक्स एन की वैल्यू, पहला डार्क पॉइंट बताओ भाई, टू एन माइनस के one lambda by two D, N की वैल्यू वन हो जाएगी, क्या आ जाएगा लैम्डा बाई टू डी, और ये डी तो रहेगा, lambda D by two D, तो के ऊपर पहला क्या बनेगा डार्क पॉइंट। दूसरा डार्क पॉइंट कहाँ पे बनेगा भाई, three lambda D by two D पे बन जाएगा भाई। फोर्थ कहाँ पे बन जाएगा, थर्ड कहाँ बनेगा, फोर्थ कहाँ बनेगा, इस तरीके से भाई आप सब चीज़ें सोल्व कर लेंगे भाई। उम्मीद है कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आपका हो जाएगा भाई, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है भाई जो अभी पूछा गया है वही बता देते हैं भाई आपको, और नहीं तो या फिर कई बार पूछ लिया जाता है। देखिए दोस्तों, अगर इसको हटा दें और यहाँ पे ब्राइट पॉइंट का अगर जिक्र करें तो पूछ लिया जाए कि भाई देखिए ये तो हो गया सेंटर भाई, ये पहला मैक्सिमा, ये क्या हो जाएगा दूसरा मैक्सिमा। पूछ लिया जाए कि दूसरे मैक्सिमा की जो विड्थ कितनी होगी भाई, तो नीचे भी तो पहला मैक्सिमा और दूसरा मैक्सिमा, तो इस पूरे की विड्थ पूछता है भाई कई बार। तो जैसे ही आपके पास विड्थ पूछे, जैसे कि आपके पास दे दिया भाई दूसरा मैक्सिमा, तो दूसरे मैक्सिमा की कंडीशन क्या है, two lambda D by D, और विड्थ पूछ ले तो क्या आ जाएगा, दो से और गुणा कर दो भाई इसको, four lambda D by D आ जाएगा, four lambda D by D आ जाएगा भाई। इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। उम्मीद है कि अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो भाई आपको क्लियर हो रहा है, अगर नहीं पढ़ा है तो भाई फिर तो देखते हैं भाई फिर भी क्या होगा, ठीक है। इसके बाद में अब भाई हरियाणा ग्राम सचिव के एग्जाम में अभी डेंटल हाइजीनिस्ट या फिर इन पेपरों के अंदर भाई यंग्स डबल स्लिट से एक क्वेश्चन पूछा गया, उसको सोल्व करते हैं भाई और फिर अपनी क्लास को ख़त्म करते हैं भाई, ठीक है भाई। अब फॉर्मूले लिखाएंगे भाई सभी आखिर में, और फॉर्मूले देख लेना भाई, फॉर्मूले किसी का कोई गलत नहीं होना चाहिए। देखिए भाई एक क्वेश्चन पूछा गया है कि यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में wavelength of red light, question पूछा गया है hssc के एग्जाम में लैम्डा आर की वैल्यू कितनी है भाई, तो सात पॉइंट आठ इंटू में दस की पावर माइनस पाँच। फिर से हम कह रहे हैं कि भाई अब तक जो यहाँ पर क्लास में पहुंचा है, वीडियो को देखते हुए यहाँ तक पहुंचा है, वो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताए भाई कि हम पूरी वीडियो देख रहे हैं। कई दोस्त हमारे कमेंट करते हैं कि सर वीडियो नहीं आ रही, वीडियो आपने कमिटमेंट तो कर दी कि हम चौबीस क्लास के अंदर कंप्लीट करेंगे, लेकिन वीडियो नहीं आ रही। जब वीडियो पीछे वाली, अगर आप वीडियो के अंदर अगर इंटरेस्ट लेते हैं, वीडियो को शेयर करते हैं, वीडियो के ऊपर रिस्पॉन्स अच्छा आता है, तो वीडियो की जो गति है वो तेज़ हो जाती है बनाने की। और अगर वीडियो के ऊपर कोई देख ही नहीं रहा है तो फिर क्या होगा, फिर अगर लोग इंटरेस्ट साइंस को पढ़ना ही नहीं चाह रहे तो फिर वीडियो बना के क्या करें भाई।
अब ऐसे हमने एक वीडियो के अंदर लास्ट में हम पूछते हैं कि कहाँ तक पहुँचे और कमेंट के अंदर भाई किसी का जवाब नहीं आता कि हम यहाँ तक पहुँचे हैं। केवल यही है कि नोटिफिकेशन देखो, वीडियो डल रही है या नहीं डल रही, पूरी वीडियो पीछे वाली भी किसी ने नहीं देखी है। दस क्लास हमारी हो चुकी है। वो तो हमें तो क्या करना है कि हमें तो आपको पढ़ाने का काम है, देखना ना देखना, 2024 के अंदर देखना या 26 के अंदर देखनी वीडियो देखनी तो पड़ेगी कभी ना कभी, ठीक है। लैम्डा आर की वैल्यू यानी कि wavelength of the red light आपको दे रखी थी भाई, ठीक है। इसके साथ में कहा गया था कि ब्लू लाइट की वेवलेंथ भी दे रखी थी भाई। क्या दे रखी थी? ब्लू लाइट की वेवलेंथ भी आपको दे रखी थी 5.2 गुणा में दस की पावर माइनस के पाँच क्या थी, सेंटीमीटर थी भाई। इसमें पूछा गया था कि एन की वो वैल्यू बताओ भाई जिसके लिए एन प्लस वन तो क्या है ब्लू लाइट की, और coincide with the nth red band, यानी कि पाथ डिफरेंस की बात हुई थी, यानी कि n plus one n plus one है किसके लिए, ब्लू लाइट के लिए भाई, ब्लू लाइट के लिए, और एन एनथ किसके लिए, रेड लाइट के लिए भाई। यानी कि कोई एक मैक्सिमा हमारे पास पूछा था भाई, यानी कि एक डिस्टेंस पूछी है कि जिसके ऊपर क्या हो जाएगी एन प्लस वन जो फ्रिंज है यानी कि पोजीशन है जिसके ऊपर तो ब्लू के लिए तो वो पॉइंट आए और रेड के लिए एन एथ आए, तो क्या आएगा, पाथ डिफरेंस बताओ भाई क्या होता है, पाथ डिफरेंस बताओ भाई रेड लाइट के लिए क्या होना चाहिए भाई ताकि पॉइंट मैक्सिमा आए। तो पाथ डिफरेंस क्या होता है, एन लैम्डा, यानी कि किसके लिए हो जाएगा, रेड के लिए, तो एन है भाई। अब वही पाथ डिफरेंस, अब वेवलेंथ ऑफ लाइट से पाथ डिफरेंस तो चेंज नहीं होगा भाई, पाथ डिफरेंस तो ज्योमेट्रिकल हो गया भाई, क्या नाम है, तो वो तो उससे चेंज होगा नहीं। तो पाथ डिफरेंस किसके ऊपर डिपेंड कर रहा था भाई, देखिए पाथ डिफरेंस क्या था, X D by D, X D, ये भी डी ज्योमेट्रिकल है, ये भी डी है, तो पाथ डिफरेंस तो सबके लिए सेम रहेगा। अब उससे क्या है कि पोजीशन, इस एक्स की पोजीशन चेंज हो जाएगी बस, और कुछ नहीं होना है, क्या नाम है, ठीक है। तो भाई ब्लू के लिए क्या है, एन एथ दे रखा है भाई, ब्लू के लिए क्या दे रखा है, एन प्लस वन एथ किसके लिए दे रखा है, लैम्डा ब्लू के लिए दे रखा है। पूछा गया था कि एन की पोजीशन बताओ भाई, ये एन की वैल्यू होगी क्या, एक दो तीन कितनी होगी भाई, तो बताओ भाई रेड के लिए वेवलेंथ क्या है भाई, तो सात पॉइंट आठ भाई, तो यानी कि कितना आ जाएगा सात पॉइंट आठ गुणा में दस की पावर माइनस के पाँच क्या आ जाएगा सेंटीमीटर, ये क्या आ जाएगा एन आ जाएगा। इसके बाद में एन प्लस वन और ये कितना है भाई पाँच पॉइंट दो भाई, पाँच पॉइंट दो गुणा में दस की पावर माइनस के पाँच कितना आ जाता है, सेंटीमीटर आ जाता है। देखिए भाई ये एन है और यहाँ भी एन होगा भाई, इसको एन से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इस साइड लेके आते हैं तो सात पॉइंट आठ माइनस के पाँच पॉइंट दो गुणा में दस की पावर माइनस पाँच तो एन एक आ जाता है, और इसके साथ में अगर इसको छोड़ देते हैं यहाँ पे तो दस की पावर माइनस पाँच एक आ जाता है भाई। अब यहाँ से दस की पावर पाँच से दस की पावर पाँच कैंसिल हो जाता है और इसको इससे करते हैं तो दो पॉइंट छः आता है, दो पॉइंट छः एन आ जाता है, ये पाँच पॉइंट दो आता है, छब्बीस दूनी बावन होता है, एन की वैल्यू कितने है दो है भाई। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए हमने कहा कि ब्राइट पॉइंट पूछे तो एन लैम्डा, अगर डार्क पॉइंट पूछे तो टू एन माइनस के वन लैम्डा बाई टू होता है। फेज डिफरेंस पूछे टू एन पाई और उसके साथ में क्या हो जाएगा, टू एन माइनस के वन पाई, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। चारों फॉर्मूले याद रखेंगे भाई, ठीक है। अब ये लगभग यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो रहा है भाई, ठीक है। और अब फॉर्मूले के ऊपर अगर ध्यान दें तो फॉर्मूले लिखवा देते हैं भाई एक बार जल्दी जल्दी से लास्ट में, कि सभी फॉर्मूले अपनी कॉपी के अंदर नोट कर लें भाई, और पता चल जाएगा भाई जो लास्ट तक वीडियो में पहुंचे हैं उन्हीं को फॉर्मूले मिलेंगे भाई। इसके साथ में कोई देख के भाई एक मिनट में देख के चले जाते हैं उनको क्या मिलेगा वो पता चल जाएगा भाई, ठीक है। देखिए भाई, अगर हमने कहा कि ये क्या थी भाई, दो विड्थ थी भाई, छिद्र जिसको बोलते हैं, ये विड्थ थी। इसके लिए एक फार्मूला लिखो भाई, जो ये विड्थ है डब्ल्यू वन पहले पॉइंट की और इसके साथ में विड्थ डब्ल्यू टू की, यहां से वेव निकलती है उसकी जो होती है ए स्क्वायर एम्पलीट्यूड, इसका क्या होता है B square I one by I two. इन तीनों को रिलेट कर सकते हैं भाई, आपको तीनों को क्या कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं। ए क्या है, पहली वेव का एम्पलीट्यूड भाई, यहां पे एक वेव आई भाई y is equal to A sine omega T, ठीक है। दूसरी wave I y is equal to B sine omega क्या आ जाएगी, टी आ जाएगी भाई। दूसरी वेव यहां से आई तो इसका एम्पलीट्यूड का स्क्वायर इंटेंसिटी, इसके एम्पलीट्यूड का स्क्वायर इंटेंसिटी, और वो किसके इक्वल होता है, W one W two. Paper के अंदर दे दिया जाए कि डब्ल्यू वन दे रखा है भाई, डब्ल्यू टू पूछ रखा है, ए स्क्वायर दे रखा है, बी स्क्वायर दे रखा है, तो डब्ल्यू टू निकाल सकते हैं भाई, डब्ल्यू वन भी निकाल सकते हैं। तो इस फार्मूले के अंदर भाई सब चीजें याद रखें, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू क्या है, इनकी विड्थ है, ए स्क्वायर इनका एम्पलीट्यूड का स्क्वायर है, और इंटेंसिटी क्या है, एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होती है भाई। पहला फॉर्मूला लिखें भाई, आगे इतना बढ़े भाई। इसके बाद में भाई कई बार पूछा जाता है कि इंटेंसिटी मैक्सिमम और मिनिमम का रेशियो बताओ भाई। अगर इंटेंसिटी मैक्सिमम और मिनिमम का रेशियो पूछे तो कंस्ट्रक्टिव के लिए ए प्लस बी होता है और डिस्ट्रक्टिव के लिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है। ये आप निकाल दें भाई। गलती से आपको दिया मिलेगा I one और I two, intensity I one I two दिया मिलेगा इक्यासी बटे एक, अभी हमने सोल्व किया था। तो इंटेंसिटी ए स्क्वायर अपॉन में बी स्क्वायर होता है और इसको सोल्व करते हैं तो A by B is equal to कितना आता है, नाइन बी आता है। ए की वैल्यू नाइन बी पुट करो, बी की टर्म में आ जाएगा, सब कुछ कट जाएगा। आई मैक्सिमम और आई मिनिमम हम निकाल सकते हैं भाई, ठीक है भाई। इसके बाद में भाई इंटेंसिटी किसी भी पॉइंट के ऊपर अगर आपके पास इंटेंसिटी पूछी जाती है तो वो किस प्रकार होगी, हमने कहा कि आर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है भाई, आर स्क्वायर के ऊपर डिपेंड करी जो रिजल्टेंट है तो आर स्क्वायर क्या आ जाएगा, A square plus B square plus के two A B cos phi हो जाएगा। ये फाई जीरो है तो फेज आ जाएगा, ए प्लस बी आ जाएगा, अगर फाई माइनस है तो ए माइनस बी आ जाएगा। ये आप नोट करें भाई, ठीक है। इसके बाद भाई अगले फॉर्मूले की तरफ बढ़े भाई। इसके बाद अगले फॉर्मूले की तरफ बढ़ते हैं भाई। Position of the bright fringes किस प्रकार दी जाती हैं और position of the dark fringes किस प्रकार दी जाती हैं। तीन फॉर्मूले हो चुके हैं, फोर्थ फॉर्मूला लिख लो भाई, Position of bright fringes, bright point लिख लो या फिर ब्राइट फ्रिंजेस लिख लो, X N is equal to N lambda D by D होता है भाई। पांचवा फार्मूला लिखो भाई, पोजीशन ऑफ डार्क भाई, position of dark point. Dark point का जो फॉर्मूला लिखेंगे वो हो जाएगा टू एन माइनस के one lambda D by two D, lambda D by two D, ये पांचवा आपका फॉर्मूला हो जाएगा भाई, ठीक है। इसके बाद में फ्रिंज विड्थ है, दो कोई भी मैक्सिमा के बीच में और कोई भी दो मिनिमा के बीच में जो विड्थ होती है उसको फ्रिंज विड्थ बोलते हैं, और जिसका दिखाते बीटा से हैं, और क्या होता है लैम्डा डी बाई डी के ऊपर है। अगर मान लिया कि स्लिट की विड्थ को और कम कर दिया जाए तो वो फ्रिंज विड्थ बढ़ जाएंगी, और लैम्डा बढ़ा दिया जाए तो भी बढ़ जाएंगे, और डी बढ़ा दिया जाए तो भी इंक्रीज हो जाएंगे भाई, ठीक है भाई। इसके बाद में एंगुलर विड्थ पूछे भाई, एंगुलर विड्थ, एंगुलर विड्थ अगर पूछे तो एंगुलर विड्थ क्या होता है भाई, जैसे कि थीटा होता है। अब हमने कहा कि इस तरीके से भाई फ्रिंज बन रही थी, ये क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा भाई। थीटा में क्या हो जाता है, एक्स बाई डी हो जाता है। क्या हो जाता है, theta is equal to X by D हो जाता है। और एक्स बाई डी को क्या निकालते हैं भाई, ये लैम्डा बाई डी हो जाता है, लैम्डा बाई डी हो जाता है। इस तरीके से भाई ये सब आपके क्या फॉर्मूले एक बार नोट करें भाई, फिर भाई क्लास को ख़त्म करते हैं आज की क्लास को यहीं पे, ठीक है भाई। तो भाई ये कंप्लीट हुआ यंग्स का एक्सपेरिमेंट भाई। तो Optics से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है भाई hssc, इतना एडवांस क्यों पूछता है ये तो हमें पता नहीं, लेकिन क्वेश्चन तो इतने मुश्किल आते हैं कि सोल्व करना बहुत मुश्किल हो जाता है साइंस वालों के लिए। अगर यहाँ पे अगर साइंस में कुछ पॉइंट मिल जाते हैं, प्लस पॉइंट मिल जाते हैं, तो सिलेक्शन हो जाता है, नौकरी लग जाती है और पूरी उम्र ही याद रहती है भाई, ठीक है। और अगर नहीं होते तो फिर तो क्या है, फिर तो कुछ नहीं है, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करें भाई। जो भी दोस्त नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भाई, बेल आइकन भी दबाएं, क्योंकि चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ेंगे तो बहुत फ़ायदा होगा भाई, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे वो सब्जेक्ट पढ़ाने पे ज़्यादा फोकस रहता है जहाँ पे नंबर कटते हैं। जैसे कि भाई IPC की धाराएं हमने कराई, सबसे पहले वही टॉपिक उठाते हैं जिसकी ज़्यादा मतलब वो रहती है कि भाई ये किसी ने पढ़ाया नहीं हुआ है। इसके साथ में अगर देखा जाए हरियाणा ग्राम सचिव में, तो ग्राम सचिव में भी भाई पंचायती राज की 280 धाराएं हरियाणा में पहला चैनल बन गया है भाई, जो सबसे पहले धाराएं पढ़ाने वाला चैनल हो गया है।
अब कह रहे हैं कि तीस नंबर का नहीं आएगा या फिर ये आएगा, तो भाई पंद्रह से बीस नंबर का, तो भाई पंद्रह नंबर का तो भाई ग्राम सचिव में भी पूछा गया था, दो स्पेशल सब्जेक्ट और ऐड किए गए हैं, बीस नंबर का तो अब भी ये रहेगा भाई। चेयरमैन कभी कुछ कहते हैं कभी कुछ कहते हैं, पेपर आएगा। पेपर के बारे में वास्तव में ये बता देते हैं, पेपर के बारे में पहले कोई जिक्र नहीं करता कि किस प्रकार का पेपर आएगा, पुराने पैटर्न पे आएगा नहीं आएगा, पेपर आने के बाद ही पता चलेगा कि पैटर्न क्या है भाई। ठीक है भाई, चलो भाई नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा भाई वीडियो को शेयर करें भाई, नीचे दस क्लास और अवेलेबल हैं भाई, ग्यारहवीं क्लास की कंप्लीट फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं तो वो वहाँ पे मिल जाएंगी, दो क्लास और बची हुई हैं हरियाणा पुलिस के पेपर के बाद वो डाली जाएंगी भाई। ठीक है, चलो भाई धन्यवाद।